आप सभी का इस नई वीडियो में, आज के इस वीडियो में हम कपाल भाती प्राइणाइन के बारे में जानेंगे दोस्तो हमारे जो पेट है यानि कि अब्डमेन है उसे हमारे शरीर का केंद्र कहा गया है Kaynray इसलिए क्योंकि हमारी body के बहुत सारे hormones जो हैं वह हमारे Hopefully, या abdominal organs जो हैं जैसे pancreas, liver तो यह सारे produce करते हैं हमारी body के digestive system जो हमारे abdominal area में ही है digestive system ही वह और्गन है या वह system है जो बहर से आने ओले foods से energy extract करती है जिसकी वज़े से पूरी body में energy का संचार होता है और जो vitamins, nutrients, minerals जो इस energy को बनाने के लिए चाहिए है वो पेट के द्वारे यानि कि abdominal organs के द्वारा ही आते हैं तो ऐसा कहा जाता है कि अगर हमारा जो पेट है, वो स्वस्थ है, वो ठीक है तो हमारी body में होने वाली 90% बीमारियों से हम ऐसे ही मुक्त हो गए है तो आज पेट की समस्याओं को दूर करने के लिए constipation से जूज रहे लोगों की help करने के लिए गैस कीhouse problem को ठीक करने के लिए, acidity को ठीक करने के लिए, constipation को ठीक करने के लिए,ondigestion को ठीक करने के लिए, ulcers, hernia को prevent करने के लिए जो PRANA trayam है, वो कपाल भाती प्राइअम हम आज सीखने वाले हैं, कपाल भाती प्राइअम को बहुट सारी लोग गलत तरीके से altri प्र been poured पालभाती प्राणयाम करने के पहले हम यह समझते हैं कि ब्रीद इन और ब्रीद आउट यानि की सांस लेने और छोड़ने की सही और नैचरल प्रक्रिया जो है वो किस प्रकार की आज अगर आप एज योगा टीचर या एज प्रैक्टिशनर एज योगी आप प्रैक्टिस करत हैं जादा तर या बहुत जादा हैवी लिफ्ट करते हैं अगर आप ऐसे लोगों को ध्यान से अब्जर्फ करेंगे देखेंगे तो जब भी वह ब्रीद इन या ब्रीद आउट करते हैं तो उनका चेस्ट जो होता है वो फूलता है देखिए ऐसे जादा तर लोग इसी प्रकार से ब्रीद इन और ब्रीद आउट करने का नाचरल और सही तरीका नहीं है इस प्रकार से ब्रीद इन एन ब्रीद आउट करने से हमारे एब्डॉमिनल रीजन और थोरासिक रीजन की वीच में जो डाइफ्रम है उसकी movement बंद हो जाती है जिसकी वज़े से digestive system related problem जो है वो होती है आजकल इस बात का जो significance आप देख सकते हैं कि छोटे बच्चे हो गए या 20 से 25 साल के बच्चे हो गए जैसे ही एक व्यक्ति की उम्र ह है वो 30 तक पहुचती है उसके पहले उसे diabetes हो जाता है उसी blood pressure के शिकायत हो जाती है उसे digestive system related problem हो जाती है foreign countries में almost हर एक इंसान को constipation की problem है तो यह इसी वज़े से होती है क्योंकि हम गलत तरीके से breathe in and breathe out करते हैं तो सही तरीके से breathe in और breathe out कि इस प्रकार से करते हैं पहले यह स हो चाहिए तो आपकी जो movement है वो कुछ इस प्रकार से होनी चाहिए कि inhale करेंगे तो स्टमक और चेस्ट की दोनों की movement जो है वो इस प्रकार से होनी चाहिए जादा तर्लों की movement कैसी होती है सिर्फ चेस्ट की movement होती है और यह एक गलत तरीकी की breathing है तो कपाल भाती करने के लिए eligible या अधिकारी वही है जो सही तरीके से breathe करना जो है वो सीख चुका है तो अगर हमें सही तरीके से breathe in करना और breathe out करना नहीं आता है तो पहले हम इस तरीके से हम breathe in और breathe out करना जो है वो सीखेंगे अब अगर आपने इस चीज़ को master कर लिया है तो I hope आप breathe in जब करते होंगे तो आपका stomach जो है वो बाहर आता होगा और जब आप breathe out करते होंगे तो आपका stomach जो है वो अंदर जाता होगा तो अब इसी प्रक्रिया को हम थोड़ा सा मोडिफाइ करेंगे जब हम breathe in करते हैं तो stomach बाहर आना चाहिए और breathe out जो कि हम slow करते हैं उसे हम slow की जगवा पर fast करेंगे तो देखिया ऐसे तो अभी सिर्फ मैंने नोस्ते पर focus करके ब्रिजन श्लो किया बड़ ब्रीद आउट फास्ट कर रहा हूं ज्यान रहे हैं मैं इन्हेल हर बारी करता हूं और एक्जेल भी हर बारी करता हूं तो हमें इन्हेल करना है और फिर एक्जेल करना है यह हुआ स्टेप नमबर टू तो स्टेप नमबर टू में क्या करेंगे इन्हेल तो स्लो करेंगे पर एक्जेल फास्ट करेंगे इसकी बाद स्टेप नमबर थ्री हमें अपने दोनों हातों को इस नगार से लॉक करके अपने पेट के उपर रख लेना है और इस बारी एक्जेल करते समय हमें पेट को और इस प्रकार से जब आपका अभ्यास हो जाए तो आप अपने हाथों को किसी मुद्रा में रखते हुए कपाल भाति का अभ्यास कर सकते हैं जो की इस प्रकार हैं कपाल भाति प्राणायम का अभ्यास आप 50 या 100 कपाल भाति से कर सकते हैं और आपको इसी ज्यादा से ज्यादा यानि कि 200, 300, 500, 1000 कपाल भाति तक करना चाहिए अगर आप 1500 कपाल भाति जो है वो रेगुलर करते हैं तो विदिन वन और वन अहाफ मन्त आप देखेंगे कि आपकी अब्डॉमिनल एक्टिविटी यानि कि डाइजेस्टिव सिस्टम की जो एक्टिविटी है वो बहुत जबा स्मूध हो गई है गैस नहीं बन रहा है हार्ट बोन की समस्यां जो है